जय हिंद वॉरियर्स, वंदे मातरम, भारत माता की जय। तो वैसे जिन जिन के पास एडमिट कार्ड आ चुका है, उनके एडमिट कार्ड के साथ एक इंस्ट्रक्शन का पेज आ जा, आएगा और उसमें लिखा होगा एग्ज़ाम और documents. जब आप एग्ज़ाम सेंटर जाएंगे और 14 तारीख को, फोर्टीन्थ अक्टूबर को जब आपका एग्ज़ाम होगा, तो वहाँ पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, कौन-कौन सी चीज़ें ले जानी हैं जिनसे आपकी मदद होगी और उन चीज़ों के बिना आप अधूरे रहोगे। तो हम स्टार्ट करेंगे। वैसे तो जो documents वगैरह दिए हैं, आपके इंस्ट्रक्शन दिए हैं, उसके अलावा क्या चीज़ें ले जानी हैं वो सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। The candidates are required to carry following documents for verification at examination center. जितने भी उम्मीदवार हैं उनको ये जो नीचे documents दिए हैं, दस्तावेज दिए हैं, वो ले जाने हैं वेरिफिकेशन के लिए। फोर्टीन अक्टूबर को ले जाने हैं आपको। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम original tenth matriculation passing certificate. एक तो यहाँ पर आता है मार्कशीट, एक आती है, बिल्कुल क्लियर कर दे रहा हूँ, ठीक है। एक तो मार्कशीट होगी, ये दोनों लाइन मैंने एक एक सी लिखी है, इसीलिए लिखी है समझाने के लिए। आपको ओरिजिनल हाई स्कूल की मार्कशीट ले जानी है। कुछ बच्चों के बोर्ड में, कुछ स्टेट के बोर्ड में क्या होता है कि मार्कशीट के साथ एक सनद दी जाती है। सनद का मतलब सर्टिफिकेट। मार्कशीट एक अलग होती है और एक सर्टिफिकेट अलग होता है। तो जिस बोर्ड में, जिन बोर्ड में मार्कशीट और सनद अलग-अलग दी जाती है, तो कृपया वो दोनों ले जाएं। मार्कशीट के साथ ही सनद है, मीन्स एक ही मार्कशीट सर्टिफिकेट है जिसमें लिखा रहता है मार्कशीट सर्टिफिकेट, उसमें मार्कशीट भी होती है और सर्टिफिकेट भी होता है। तो मोस्टली अभी बच्चों पर वही है, मार्कशीट के साथ सर्टिफिकेट एक ही होगा। लेकिन कुछ बोर्ड हैं, स्टेट बोर्ड हैं, जो मार्कशीट अलग देते हैं और सर्टिफिकेट अलग देते हैं। तो इन दोनों का मतलब एक ही है और ये ओरिजिनल ले जाना है। अब कुछ बच्चों का कहना होगा, सर हमारी आईटीआई में जमा है, सर हमारी इस इंस्टीट्यूट में जमा है, तो वो बच्चे क्या करेंगे? तो उन बच्चों के लिए सीधा सीधा लिखा है note, internet copy of marksheet not allowed. तो जिन बच्चों की मार्कशीट ओरिजिनल कहीं जमा है वो नहीं ला सकते हैं, तो वो टेस्ट देने के योग्य नहीं है, ऐसा नोट में लिखा है। आप देख लीजिए इस नोट को।
वो वेरीफाई नहीं हो पाएगा। तो कृपया ओरिजिनल लेके जाएं। अब क्वेश्चन होगा आपका कि सर तो फिर हम क्या जीरोक्स ले जा सकते हैं, क्या हम इंटरनेट वाली ले जा सकते हैं? तो भैया ये मान्य नहीं होगी। अब इसके बाद हम नहीं बताएंगे टेस्ट देने जाना है या नहीं जाना है विदाउट ओरिजिनल मार्कशीट और सर्टिफिकेट के। नंबर दो, जो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे अपना मुख्य पहचान, ADHAAR CARD। ADHAAR CARD सभी को ले जाना है, ऑल इंडिया वाले बच्चे सब ओरिजिनल ADHAAR CARD ही ले जाएंगे। यदि जिस बच्चे को, जिस बच्चे के पास सही ADHAAR CARD नहीं है, मीन्स उसके पास जैसे धुमेला मटमेला फलाना ढिमाका ऐसा ADHAAR CARD है, प्रिंट नहीं है ढंग का, तो भैया एक वीडियो में लिंक दी है डिस्क्रिप्शन, वहाँ से विद इन सेवन डेज में आपका ADHAAR CARD प्लास्टिक एटीएम की तरह, एटीएम का जो कार्ड होता है ना, उसी तरह प्लास्टिक का कार्ड आपके घर पे डिलीवर्ड हो जाएगा, वो मंगवा सकते हैं। अगर नॉर्मल भी ADHAAR CARD चलेगा, प्लास्टिक का होगा तो बेटर होगा, अच्छा रहता है, परमानेंट के लिए हो जाता है। इसके अलावा जो जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर, आसाम और मेघालय, इन तीन जगह के जो बच्चे हैं उनके लिए ADHAAR CARD मैंडेटरी नहीं है, वो कोई भी वैलिड आईडी प्रूफ ला सकते हैं, voter ID card, PAN card बना है तो पैन कार्ड, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट या भारत सरकार द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जो भी केंद्र सरकार या राज्य सरकार के द्वारा इशू आईडी, सिर्फ दो, ये तीसरा जम्मू एंड कश्मीर, आसाम, मेघालय, तीन लोगों को ADHAAR की कार्ड की छूट है। ये कोई भी अपनी केंद्र सरकार या राज्य सरकार से जारी की हुई एक आईडी प्रूफ लानी है। नंबर चार, 12 copies of passport size photos not older than two second March 2024। देखो 12 copy of passport size photo, 12 photo होनी चाहिए पासपोर्ट साइज, इतनी सी। उस पासपोर्ट साइज फोटो कैसी होना चाहिए, यहाँ पर एक स्लेट लिए रहोगे, ब्लैक स्लेट होगी और उसमें चौक से लिखा होगा name Tomar Sena official, date of photo, date of photo आपकी जिस तारीख को फोटो खिंचाई है, ठीक है, क्लिक कराइए, बनवाइए, तो वो होगी। और फोटो, डेट ऑफ फोटो, इस चीज़ का ध्यान रखना, डेट ऑफ फोटो 2 मार्च जो लिखी है ना, 2 मार्च के बाद की ही ले जाएं। किसकी?
2 मार्च 2024 के पहले की फ़ोटो ना हो, डेट ऑफ फ़ोटो लिखी होती है वो पहले की फ़ोटो ना हो, मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर ना हो तो प्लीज़ बनवा लीजिए। अगर बनवाना है तो स्लेट लेना है, स्लेट लेके उसको डेट ऑफ फोटो, पहले नाम अपना, फिर उसके बाद डेट ऑफ फोटो चौक से लिखवा के फ़ोटो खिंचवाएं। 12 फोटो तो लेके ही जाएं at least. Next, original character certificate, original चरित्र प्रमाण पत्र। जो ऐसा चरित्र प्रमाण पत्र क्या होता है, आपके चरित्र को ये प्रूफ करता है कि आपके यहाँ आपका आचरण व्यवहार अच्छा है, आपके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है, कानूनी कार्रवाई नहीं है। अब ये साइन कौन-कौन करता है उसकी बात देख लो। इसका एक वीडियो हमारे डिस्क्रिप्शन में तो दिया ही है। इसके बाद लास्ट में जो हम 8 नंबर बताएंगे ना, उसके बाद एक हम बताएंगे थोड़ी सी जानकारी कि कौन-कौन साइन कर सकता है। वैसे लिटिल बिट जानकारी देता हूँ। स्कूल के प्रिंसिपल, स्कूल के प्रिंसिपल कौन-कौन कर सकते हैं बताता हूँ। जिन्होंने एडमिशन कराया था मार्च, अप्रैल और मई, जून, जुलाई 2023, जिनका एडमिशन पिछली साल मार्च से लेके जुलाई तक हुआ है, वो सभी प्रिंसिपल से साइन करा के अपने स्कूल के प्रिंसिपल, कॉलेज के प्रिंसिपल से करा सकते हैं साइन। फिर से रिपीट करता हूँ, मार्च से लेके जुलाई 2023 में जिसका एडमिशन हुआ था स्कूल में और वो पढ़ रहा था या अभी भी पढ़ रहा है, उनका स्कूल के प्रिंसिपल साइन करेंगे। इसके अलावा कहीं नहीं भटकना है भैया, कहीं का मतलब कहीं भी नहीं भटकना है, ठीक है, ये ध्यान रखें। इसके अलावा गजटेड ऑफिसर जो होते हैं, गजटेड ऑफिसर कौन-कौन कर सकता है, उसका ये आई बटन आ रही है ना, जो आई बटन यहाँ पर देखें, यहाँ पर दिया है कि कौन प्रमाण पत्र बना सकता है। तो gazetted officer, panchayat officer, village development officer ये बना सकते हैं। तहसील में चले जाना वो बना सकते हैं। गजटेड ऑफिसर होना चाहिए। तो करेक्टर सर्टिफिकेट भैया ओरिजिनल ही ले जाना है, ले जाना है, ले जाना है, बिल्कुल भैया करेक्टर सर्टिफिकेट ले ही जाना है। जिनका बना रखा है वो प्लीज़ प्लीज़ वो बना बनाया ले जा सकते हैं। बस आपका करेक्टर सर्टिफिकेट 6 महीने से पहले का पुराना ना होना चाहिए।
अभी जो करेक्टर सर्टिफिकेट के बारे में बात हो गई, एक बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है कि सर वहाँ तो पुलिस वाले का ही चाहिए था। भैया कहीं नहीं लिखा है, कहाँ लिखा है original character certificate signed by school principal और गजेटेड ऑफिसर, पंचायत ऑफिसर, यही तो लिखा है। पुलिस में, पुलिस का किसने बोल दिया कि पुलिस का ले जाना है? नहीं, बिल्कुल लोगों के चक्कर में ना पड़े, फर्जी न्यूज़ के चक्कर में। जो भी पुलिस का भी चलता है, चलता है भैया, वो वेरिफिकेशन होता है, ठीक है, वो पुलिस वेरिफिकेशन होता है, बट अभी आपको इनके ही चल जाएंगे, पुलिस का भी चलता है, ऐसा कहीं नहीं है। लेकिन कोई ये कहे कि नहीं पुलिस का ही ले जाना है, नहीं, ऐसा नहीं है। पर्सनल बिलोंगिंग्स, भैया इतने दूर जा रहे हो, तीन चार दिन का सफ़र है, टेस्ट है, ये टेस्ट तीन चार दिन तो चलने ही वाले हैं, छः सात दिन भी लग जाते हैं किसी किसी सेंटर में। तो प्लीज़ कृपया करके जो लोग टेस्ट पास करते हैं उनको चार से सात दिन तक लग जाते हैं। तो पर्सनल बिलोंगिंग में आप अपने क्लॉथिंग और थोड़ा बहुत चदरा वगैरह, अपने पर्सनल कपड़े ले जाने हैं कि कहीं रुकें तो अपना फ्रेश व्रेश हो सकें और कपड़े चेंज कर सकें, ऐसा नहीं गंदे ही पहने रहें, तो ऐसा लेके जाना है। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो कम से कम तीन, दो तीन ड्रेस तो लेके जाओ, ठीक है, दो ड्रेस तो यही लो। ड्रेस में क्या है, लोअर अपर मीन्स कुछ भी ऐसा हो। और जब मेडिकल कराने जा रहे हो स्पेशली तो वो साफ ड्रेस ही पहन के जाना, सेम दैट डे, मतलब बिल्कुल क्लीन ड्रेस पहन के जाना है मेडिकल के टाइम। बाकी तो रनिंग वनिंग में चल जाता है, लोअर ओवर हाफ पैंट जो भी पहनना हो, जूते पहन के दौड़ना हो जूते पहन के दौड़ो, पैद उपाने बोलते हैं ना, बिना चप्पल जूते के नंगे पैर दौड़ना हो नंगे पैर दौड़ो, ये आपकी इच्छा, आप कैसे दौड़ते हैं। बट जब भर्ती हो जाएंगे, जब नौकरी में पहुंच जाएंगे, तब तो जूते पहन के दौड़ने पड़ेंगे, ठीक है। चलो अभी हम इस पे बात कर रहे हैं पर्सनल बिलोंगिंग सब ले लेना है, क्लॉथिंग बेडिंग जो भी है, आप जितना ले सकते हैं। एक चदरा ले जाना, बट चदरा में काम चल जाएगा, बिछाने वाला हो जाए, एक ओढ़ने वाला, बस कहीं रुकोगे वहाँ तो ज़रूरत पड़ेगी ना। अपना टूथब्रश, एक साबुन, ऐसे ही करके कंघी छोटी सी, एक शीशा भी इस तरह के, और अपना जिन अगर आपको कुछ ऐसी हल्की फुल्की दिक्कत है तो उसकी मेडिसिन, ये सारी चीज़ें आपको लेके जानी, ये कोई नहीं बताएगा, यहीं पे मिलेगा, यहीं पे बताएंगे, और कोई नहीं बताने वाला। हाँ, अब इस वीडियो को देख के अब दुनिया वाले बना दें तो भैया बना दें, ये तो कॉपी पेस्ट का ज़माना है। तो हम इसलिए इतना समय दे रहे हैं आपको कि आप घर से जब निकलें तो पर्सनल चीज़ें भूलें मत, और जो भी ये चीज़ें ले जा रहे हैं वो किसी एक बढ़िया फोल्डर बनाएं। वैसे आप लोगों ने बना रखा हो, कई बच्चे तो पहली बार जा रहे हैं, कई बच्चे बहुत दिन से दे रहे हैं, लेकिन आप जितना भी आप ये बना रहे हैं एक फोल्डर में डालें documents और उसको हिफाजत सेफ कस्टडी में लेके जाएं। और जिन जिन का call letter sorry admit card आ गया है वो अपना रिजर्वेशन ज़रूर करा लें, मिल रहा हो नहीं है तो जैसा भी जिस साधन से जाना हो वो प्लीज़ अपना ज़रूर कर लें। Number seven, writing material. Writing material ज़रूर ले जाना। वहाँ पे किस जगह पहुँच रहे हो, कहाँ दुकानें हैं, क्या है, पेन पेंसिल ऐसे करके इरेजर ये सब ले जाना है, ज़रूरत पड़ेगी। वहाँ फॉर्म भरवाए जाएंगे, जिनका सिलेक्शन होगा आगे तक फॉर्म भरवाए जाते हैं, काफ़ी चीज़ें भरवाई जाती हैं। अब हम बात करेंगे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की। एक्सपीरियंस अनुभव प्रमाण पत्र, अगर आपने कहीं काम किया है तो अनुभव प्रमाण पत्र ले जाएं, वहाँ दिखाएंगे, आपका वेटेज बढ़ेगा। अगर नहीं किया है, काम नहीं है तो कोई बात नहीं, जनरल टाइप कर लेना है। अब हम बता दें कि इसके बाद एक admit card, original admit card जो आया है उसको लेके जाना है, भूलना नहीं है। इसके अलावा कोई भी मार्कशीट है फर्जी मत ले जाएं, वहाँ पर चेक होता है, वेरिफिकेशन ओके होते ही आपको टेस्ट में बैठने दिया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि आपको नोट की, नोट हमने क्यों लिखा था कि मार्कशीट इंटरनेट कॉपी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, ठीक है, कोई बहाना नहीं चलेगा, सारे documents आपको ले जाने हैं। और हमारा करेक्टर सर्टिफिकेट वाला जो वीडियो है जो बताया था ये आ रहा है, इस वीडियो को आप देखें और कौन-कौन साइन कर सकता है। फिर अगली जानकारी में फिर से मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।